Hello friends, good morning all of you. आज मैं आप लोगों के लिए एक नया सब्जेक्ट लेकर आया हूँ जिसका सब्जेक्ट का नाम है Fashion technology. और जो भी मेरे जो पेपर मैं कराने वाला हूँ ये एक मेरा practice SET है और मेरा नाम rupesh singh है। तो आज मैं आप लोगों के लिए एक जो सेट लेके आया हूँ इसमें हंड्रेड क्वेश्चन होंगे जो कि Fashion technology के लिए बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं। ओके, ये आपका लेवल वन होगा, ये आपका लेवल टू में तब जाएंगे जब हम लोग इस लेवल को पूरा कंप्लीट कर लेंगे। तो इसमें आपके हंड्रेड क्वेश्चन होंगे, मैं वन बाई वन इसको सॉल्व कराऊंगा। और ये क्वेश्चन सेट जो है वो अदर ट्रेड यानी कि Dress making के लिए भी उतना ही हेल्पफुल है जितना कि आपके Fashion technology के लिए, और Sewing technology के लिए भी ये इंपॉर्टेंट आपके लिए सेट होगा। तो मैं बात करूंगा कि मैं इस बारे में बताना चाहता हूं, जो Fashion technology है वो आजकल बहुत ही ज़्यादा यूज़ हो रही है उसका, मैंने Fashion technology का बहुत ज़्यादा यूज़ हो रहा है। तो जैसे जैसे हम लोग बढ़ते जा रहे हैं तो आप देख रहे होंगे कि कितना डिमांड होता है कपड़ों का, कितना डिमांड होता है डिज़ाइनों का। तो ये सब जो डिज़ाइन तैयार करते हैं तो ये सब Fashion technology के अंतर्गत ही हम लोग करते हैं, ठीक है। उस पर हम सॉफ्टवेयर भी यूज़ करते हैं, क्योंकि टेक्नोलॉजी आ गई है तो सॉफ्टवेयर को हम लोग यूज़ करेंगे, ठीक है ना। तो अब हम बात करते हैं आज की जो सेट नंबर वन और लेवल वन Fashion technology के बारे में। चलिए, जो मेरे क्वेश्चन यहाँ पर कराए गए हैं ये एज ए CTI के एग्ज़ाम के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है, CTI exam के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये वीडियो उनके लिए भी इंपॉर्टेंट भी है जो इस वीडियो को जो जो कोर्स अभी कंप्लीट कर रहे हैं और जो कंप्लीट कर चुके हैं, ठीक है ना। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट की। Which line is the line, which line is the line of the force and a beauty, यानी कहना क्या मतलब है, हिंदी से क्या बोलेंगे इसको, कौन सी रेखा फोर्स और, और ब्यूटी की रेखा होती है। तो इसका आंसर क्या होगा, इसका आंसर होगा वक्र रेखा। आपको बता दें, आपको पता ही होगा, आप लोग तो पढ़े हैं, आप लोग आपके सर और मैम ने पढ़ाया होगा कि कर्व रेखा कैसी होती है। कर्व रेखा इस प्रकार से होती है, ओके। जो स्ट्रेट रेखा होती है इस प्रकार से होती है, और जो कुछ हुक टाइप की होती रेखाएं ऐसे बना देते हैं हम लोग, ठीक है ना। तो ये हमारे क्या हो जाएंगी, हमारा जो इसका आंसर क्या होगा, वक्र रेखा यानी कि कर्व्ड लाइन, यानी which line is the line of force and beauty it is called curved line. Okay, कौन सी रेखा फोर्स ऑफ ब्यूटी की रेखा होती है, वक्र रेखा। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टू की। चलिए मेरे साथ बने रहिए और मेरे वीडियोस को अंत तक देखिए, थोड़ा सा टाइम लगेगा पर यदि आप इन, इस सेट को लगा लेंगे तो आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस बिल्डअप हो जाएगा। और मैं दावा करता हूं कि जो आपका जो पेपर होगा उनमें से इस को, ये इस सेट से बहुत से ज़्यादा क्वेश्चन फंसेंगे, ठीक है ना। तो मेरे साथ बने रहिए, चैनल को सब्सक्राइब भी करिए ताकि जो हम नेक्स्ट वीडियो लेके आएंगे तो उस पर आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड की। What will refer to a cool combination, यानी कूल कॉम्बिनेशन को क्या संदर्भित करता है, यानी इसमें जो कलर बताना है, जो कलर कॉम्बिनेशन है वो कौन सा कूल कलर कॉम्बिनेशन है। तो हम यहाँ बात करेंगे सेकंड नंबर क्वेश्चन की। तो जो सबसे जो बेटर आंसर है वो है ग्रे एंड नीला, यानी कि ग्रे एंड ब्लू। तो सेकंड का राइट आंसर क्या होगा, ए। सेकंड का राइट, राइट आंसर क्या होगा बच्चों, ए। चलिए बात करते हैं हम क्वेश्चन नंबर थर्ड की।
What does CAD stand for? CAD आप समझते होंगे कंप्यूटर, कंप्यूटर एडेड डिज़ाइन, ठीक है ना। तो मैं बताना चाहूँगा कि कैड भी होता है, कैम भी होता है। तो जो कैम होता है सी ए एम, देखिए कैड तो पता चल गया, कंप्यूटर एडेड डिज़ाइन, इसका आंसर मैं बता दूंगा क्या होगा, इसका आंसर बी होगा, ठीक है। बट ये कैम भी होता है, कंप्यूटर एडेड मैन्युफैक्चरिंग। तो कैड कैम कुछ भी पूछा जा सकता है, ठीक है ना। जब मैन्युफैक्चरिंग की बात करते हैं तो एम वर्ड आ जाता है और जब डिज़ाइन की बात करते हैं तो डी वर्ड आ जाता है, बट दोनों क्या है, computer aided design and manufacturing. Okay, अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ की। और बच्चों मैं बता दूं कि ये जो मैं पीडीएफ है, मैं पीडीएफ की लिंक भी आपको दे दूंगा, मेरे टेलीग्राम ग्रुप बना हुआ है, और आपको पर्सनली चाहिए तो मैं अपना Whatsapp link भी दे दूंगा, आप लोग, आप लोग मेरे बिजनेस अकाउंट से आप लोग मैसेज कर सकते हैं, मैं आपको उसकी पीडीएफ भी प्रोवाइड करा दूंगा। ओके, और इसकी आंसर शीट होगी वो भी मैं प्रोवाइड कर दूंगा आपको। बच्चों घबराने की एक, एक भी जरूरत नहीं है, हो सकता है किसी बच्चे से मेरा ये वीडियो मिस हो जाए, बट कोई बात नहीं, मैं आपको पीडीएफ भी प्रोवाइड करा दूंगा। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ की। Creating a pattern by placing fabric over a dress form is an example of, यानी कहने मतलब क्या है, एक ड्रेस फॉर्म पर कपड़ा रखकर एक पैटर्न बनाना क्या कहलाता है, हम बताएंगे क्या कहलाता है। वैसे क्या कहलाता है, देखिए फोर्थ का राइट आंसर क्या होगा बच्चों, ड्रेपिंग। तो ड्रेपिंग एक सिंपल वर्ड समझ लीजिए, किसी वस्तु पर कोई पोशाक या अन्य वस्तु को यूं ही डाल देना। जैसे आपने जब कभी ध्यान दिया होगा कि मान लीजिए कोई एक बंदा कोट पहने हुए है, ठीक है, अब वो चेयर में बैठता है तो क्या करता है, वो अपने कोट को चेयर के बैक साइड में रख देता है, यानी वो क्या कहलाता है, ड्रेपिंग। अब देखिए यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे एक ड्रेपिंग भी दिया गया है और एक ड्राफ्टिंग भी दिया गया है, तो हमें ड्राफ्टिंग भी पता होना चाहिए। आप जैसे इंजीनियरिंग ट्रेड जो बच्चे होते हैं तो इंजीनियरिंग फील्ड में ड्राफ्टिंग का मतलब होता है किसी चीज़ को पेपर पर बनाना है पेंसिल के द्वारा। ओके, तो ये क्या, क्या कहलाता है, ड्राफ्टिंग। अब ड्रेपिंग क्या है, आपको मैंने बताया, किसी वस्तु पर कोई पोशाक या यानी पोशाक मतलब क्या होता है, कोई गारमेंट या अन्य वस्तु को यूं ही डाल देना, ठीक है ना, तो ड्रेपिंग कहलाएगा। रिवर्स इंजीनियरिंग और कंप्यूटर जनरेटिंग ये नहीं होगा, तो राइट आंसर क्या होगा फोर्थ का ए। ओके वेरी गुड। अब बात, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्थ की। What is the purpose of creating a prototype for a model to try on, यानी कहना मतलब है एक मॉडल पर परखने के लिए प्रोटोटाइप निर्मित करने का क्या उद्देश्य होता है, ठीक है ना। तो इसका फिफ्थ का आंसर, राइट आंसर क्या होगा, B, check fit and design. तो फिट एंड डिजाइन को जांचना ही एक मॉडल पर परखने के लिए प्रोटोटाइप निर्मित करने का मेन उद्देश्य होता है। क्या होता है, फिट और डिजाइन को जांचना, ठीक है ना। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की। देखिए बच्चों घबराना नहीं, मेरे वीडियोस जो होते हैं थर्टी मिनट फोर्टी मिनट्स के होते हैं, तो थोड़ा सा टाइम आपको देना होगा, पर इसके बाद इस, इस क्वेश्चन लगाने के बाद, इस, इस सेट लगाने के बाद आपके अंदर जो कॉन्फिडेंस बिल्डअप होगा ना, वो, वो आप, आप बयान नहीं कर सकते हैं, आपके अंदर कितनी ज़्यादा कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ जाएगा। आप सोचेंगे कि नहीं मैं मैं पेपर को, किसी पेपर को सॉल्व कर सकता हूं या कर सकती हूं। चलिए आप बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की।
Using an existing garment to create a pattern is an example of, ठीक है ना। तो क्या मतलब है, पैटर्न बनाने के लिए मौजूदा परिधान का उप-, उपयोग करना। एग्जाम्पल क्या है, एक उदाहरण है। क्या उदाहरण है, देखिए सिक्स का आंसर क्या होगा, सी। देखिए अभी रिवर्स इंजीनियरिंग की हम बात कर रहे थे, क्या होता है, पैटर्न बनाने के लिए मौजूदा परिधान यानी गारमेंट का उपयोग करना। पैटर्न बनाने के लिए मौजूदा परिधान यानी कि गारमेंट का उपयोग करना क्या कहलाता है, रिवर्स इंजीनियरिंग। ओके, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, सी। सिक्स का आंसर क्या होगा, सिक्स। देखिए ये वीडियोस मेरे को डिमांड पर आया था, मैं और मैं टेक्निकल फील्ड से बिलोंग करता हूँ, मेरा डिज़ाइन और इन सब पर काम मैं करता हूँ, जैसे कि मशीन डिज़ाइन हो गया और जैसे डीजल मैकेनिक हो गया, मैकेनिक मोटर व्हीकल हो गया, फिटर हो गया, वेल्डर हो गया, मैं इन सब के वीडियोस बनाता हूँ क्योंकि मैं टेक्निकल फील्ड से बिलोंग करता हूँ। बट लोगों की डिमांड आने पर मुझे, मुझे, मुझे लगा कि नहीं, इस पर भी मुझे काम करना चाहिए, तो मैंने कहा कि चलिए इस पर हम वीडियोस बनाते हैं, ट्राई करते हैं, कुछ सीखने का प्रयास करते हैं, हम भी कुछ सीखेंगे, आप भी कुछ सीखेंगे। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन्थ के बारे में। What are the notches used for a on a pattern piece, यानी एक पैटर्न टुकड़े पर निशान किस लिए प्रयुक्त होते हैं, यानी कि एक पैटर्न टुकड़े पर जो पैटर्न टुकड़ा होता है उस पर निशान किस लिए प्रयुक्त होते हैं, तो हमको बताना होगा कि इसका राइट आंसर क्या होगा। इसका राइट आंसर होगा सी। क्या लिखा हुआ है, पिन लगाने और सिलाई के लिए दो टुकड़े का मिलान, यानी पिन लगाने और सिलाई के लिए दो टुकड़े का, का मिलान। कभी ध्यान दिया होगा, इस प्रकार से ऐसा होगा, ऐसे ऐसे हम कट करके बना हुआ, ठीक है ना, तो ये नोचेस बना देते हैं, ठीक है ना। तो ये क्या है, पिन लगाने और सिलाई के लिए दो टुकड़े का मिलान। तो सिक्स सेवन का आंसर क्या हो जाएगा, सी। ओके वेरी गुड, बस ऐसे ही लगे रहना, देखिए से-, सेवन क्वेश्चन होंगे पता भी नहीं चला। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर एट्थ की। What is the use to add shape to a garment, यानी किसी परिधान में आकार देने के लिए क्या प्रयोग किया जाता है, यानी किसी परिधान में किसी सॉरी किसी परिधान में आकार देने के लिए क्या प्रयोग किया जाता है, अब हमको बताएंगे। तो एट्थ का हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा, सी, डार्ट्स। क्या बोलते हैं, डार्ट्स। एक्चुअली डार्ट्स होता क्या है मैं आपको बताऊंगा कि किसी परिधान में आकार देने के लिए प्रयोग कर रहे हैं डार्ट्स। और भी हमें यहाँ पर टर्म्स यहाँ यूज हो रहे हैं जैसे जिपर, हेम, डार्ट्स, प्लीट्स। तो जो जिपर होता है, जिपर क्या होता है आपको बता दूं, एक प्रकार का जोड़ या सिकंजा जो वस्तुओं को कसने या जोड़ने के लिए काम में आता है, तो ये क्या कहलाएगा, जिपर। अब जैसे हेम की बात करें तो हेम क्या है, स्कर्ट, पैंट आदि पोशाक के सबसे नीचे का किनारा, तो क्या कहलाएगा ये हेम, यानी सबसे नीचे का किनारा क्या, क्या कहलाता है, हेम। अब यदि बात करें प्लीट्स की, तो प्लीट्स क्या होता है, यानी कि a type of fold formed by the doubling fabric back upon itself and securing it in place, यानी कि इसमें मैंने कहने का मतलब है एक कपड़े की चूंदड़ी टाइप का होता है जो कि स्थायी रूप से सिली गई होती है, ये क्या कहलाती है आपकी प्लीट्स। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन्थ की, ठीक है ना। तो एट्थ का आंसर क्या हो जाएगा? डार्ट्स। ओके, नाइन्थ का बात करते हैं, computer system for software used for designing textile fashion and the apparel, यानी कि कंप्यूटर सिस्टम सॉफ्टवेयर जिसका उपयोग वस्त्र, फैशन और परिधान डिजाइन करने के लिए किया जाता है। अभी हम थोड़ी देर पहले बताया था कैड होता है, ठीक है ना। तो हम जो भी कुछ डिजाइनिंग कर रहे होंगे वो कैड पर ही करेंगे, तो इसका राइट आंसर क्या होगा? कैड। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टेंथ की। A summary of your qualification for a job is called, यानी कि जो हमें जब जॉब करने जा रहे होते हैं तो एक अपने अपने अकॉर्डिंग जो हमारी जो, जो क्वालिफिकेशन है उसकी क्या बनाते हैं, एक समरी बनाते हैं। तो बच्चों उसको क्या बोलते हैं? रिज्यूम। क्या बोलते हैं? रिज्यूम। क्या बोलते हैं? रिज्यूम। ओके ओके, सॉरी वो मेरा डॉग थोड़ा सा बोलने लगा था, कोई बात नहीं। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवंथ की। चलिए ठीक है ना, तो ये इसका टेंथ का आंसर क्या होगा? सी, रिज्यूम। ओके, अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन की। A computer output device that may produce a hard copy is a, a computer output device जो हार्ड कॉपी बना सकती है वह क्या कहलाती है? देखिए जो ऑप्शन दिया उसमें क्या होगा? प्लॉटर होगा, ठीक है ना, बट प्रिंटर भी होता है, ठीक है ना, एक माइक्रोफिश भी होती है, यानी कि क्या कहलाएगा इसमें जो राइट आंसर क्या होगा हमारा? प्लॉटर, ठीक है ना। तो देखिए कंप्यूटर की भी नॉलेज होना बहुत जरूरी है, जैसे कैड सॉफ्टवेयर यूज़ कर रहे हैं, ठीक है ना, तो जो जब जब हम सॉफ्टवेयर तक यूज़ कर ले रहे हैं, कैड यूज़ कर ले रहे हैं, इसका मतलब क्या है कि आपको एक अच्छी सी नॉलेज कंप्यूटर की होनी चाहिए। तो इलेवन का राइट आंसर क्या होगा? बी। ओके, वेरी गुड। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ की। Which part of the fashion cycle involves manufacturers copying fashion और producing adoption of it at many price levels, ठीक है ना। इसका क्या मतलब है? जो फैशन चक्र के किस भाग में, फैशन चक्र के किस भाग में अनेक मूल्य स्तरों पर निर्माताओं का नकल किया गया फैशन या इसकी रूपांतर निर्मित करने कर, करना शामिल होता है। किसके अंदर शामिल होता है? जब लोकप्रियता आपकी क्या होती है? चरम पर होती है, यानी पीक ऑफ पॉपुलैरिटी। जब पीक ऑफ पॉपुलैरिटी होती है तभी क्या होता है कि निर्माताओं का नकल किया गया फैशन या इसके रूपांतरण निर्मित करना शामिल किया जाता है, ठीक है ना। तो ट्वेल्थ का आंसर क्या हो जाएगा इसका? सी। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन की। What are the fibres, what are the fibres from plant and animal sources, यानी कि पौधों और पशुओं से जो स्रोतों से प्राप्त होते हैं वो रेशे क्या कहलाते हैं बच्चों? क्या कहलाते हैं? प्राकृतिक रेशे। क्या कहलाते हैं? प्राकृतिक रेशे। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? ए। और एक स्टेपल रेशे, ये स्टेपल रेशे क्या होते हैं मैं आपको बता देता हूँ। ये स्टेपल रेशे होते हैं उनके द्वारा हम लोग क्या बनाते हैं? धागा बनाते हैं, यानी यार्न बनाते हैं, ठीक है ना। तो इसको कैसे बता देते हैं? Unnaturally fibres that can can be twisted to form yarns, ठीक है ना। और ये कैसे होते हैं? बहुत ही ज़्यादा वाइडली यूज, वाइडली लेंथ होती है इनकी, ठीक है, वेरी वाइडली इन लेंथ, ठीक है ना। तो ये स्टेपल वाले होते हैं। तो पर राइट आंसर क्या होगा इसका? प्राकृतिक रेशे, नेचुरल फाइबर्स। ओके, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की। What is the another name of fabric, जो फैब्रिक का जो अनदर नेम होता है वो क्या होता है? कपड़ा, क्लॉथ। चलिए तो क्या राइट आंसर होगा? ए। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन की।
What would you see when looking at a knitted fabric, यानी एक बुने हुए कपड़े की तरफ देखने पर आपको क्या दिखाई जाता है, क्या दिखाई देता है, यानी फंदे दिखाई देते हैं। क्या दिखाई देता है, फंदे, ठीक है, यानी कि लूप्स दिखाई देते हैं। देखिए बच्चों, मेरे वीडियोस को लाइक और शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। हो सकता है कि ये वीडियो जो आप शेयर करें तो किसी न किसी के लिए बेनिफिट साबित हो जाएगा। तो आप सब्सक्राइब भी करना ना भूलें, क्योंकि आप यदि सब्सक्राइब करेंगे तभी मेरे नए जो वीडियोज़ आएंगे, लेवल टू लेके आऊँगा और मैं पेपर सेट भी कराऊँगा, तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो आपको खुद खुद में खुद आप लोग किसी भी किसी समय आके मेरे वीडियोस को चेक कर सकते हैं, देख सकते हैं। चलिए अब आते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन की। Items added to the clothing to the enhance the look of the outfit, पोशाक की दिखावट में वृद्धि करने के लिए कपड़े में जोड़ी गई वस्तुएं क्या कहलाती हैं, एसेसरीज। क्या कहलाती हैं, एसेसरीज। वेरी गुड। चलिए अब आते हैं क्वेश्चन नंबर सेवनटीन की। Colour that the besides, colour that are besides each other on the colour wheel, यानी वे रंग जो एक कलर व्हील पर एक दूसरे के बराबर में होते हैं, तो क्या कहलाते हैं वो, बताइए क्या कहलाते हैं, बताइए। एनालॉगस कलर स्कीम, यानी अनुरूप रंग योजना कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं, अनुरूप रंग योजना, यानी कि सेवनटीन का आंसर क्या होगा, बी। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर एटीन की। The overall geometric outline of the object और गारमेंट्स इज नोन एज, यानी ऑब्जेक्ट या परिधान की समग्र ज्यामितीय रूपरेखा को किस रूप से जाना जाता है, यानी कि आकार के रूप से जाना जाता है। किस रूप से, आकार। मैं ऑप्शन दे देता हूँ, आकार दिया है, बुनावट दिया है, स्पेस दिया है, ट्रायंगल दिया है, बट किससे जानेंगे, आकार से। ऑब्जेक्ट या परिधान की समग्र ज्यामितीय रूपरेखा को आकार यानी शेप के रूप में जाना जाता है, यानी कि शेप के रूप में जाना जाता है। एटीन, अब हो गई नाइनटीन की बात करते हैं। अब मूड बोर्ड इज आ, यानी मूड बोर्ड एक होता है, क्या होता है बताना होगा। मूड बोर्ड क्या होता है बताना होगा कि ये होता है एक, एक प्रकार का विजुअल रिप्रेजेंटेशन ऑफ स्टाइल, यानी कि स्टाइल का एक दृश्य रूप निरूपण होता है। यानी क्या होता है ये विजुअल रिप्रेजेंटेशन ऑफ स्टाइल, यानी कि हम स्टाइल की बात करते हैं, उसके विजुअल रिप्रेजेंटेशन की बात करते हैं। तो मूड बोर्ड क्या होता है, आप विजुअल रिप्रेजेंटेशन ऑफ स्टाइल। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी की। What are the three primary colours. देखिए जो प्राइमरी कलर होते हैं उनको हिंदी क्या होते हैं, प्रारंभिक रंग। जो प्रारंभिक रंग है ना, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये कई बार क्वेश्चन पूछे जाते रहे हैं और पूछे जाते हैं, क्योंकि देखिए जो मैं सेट बना रहा हूँ ना, मैं किसी न किसी से डिस्कस करके बना रहा हूँ। देखिए मैं मैं आपको पहले बता चुका हूँ, मैं टेक्निकल फील्ड से बिलोंग करता हूँ, मुझे ज़्यादा नॉलेज नहीं है, बट मैं कुछ चीज़ों को मैंने सीखा है और मैं सीखने के बाद मैं इस पेपर को रिप्रेजेंट कर रहा हूँ। मैंने कई लोगों से डिस्कशन भी किया इस बारे में। चलिए, तो इसमें क्या हुआ, तीन प्राथमिक रंग कौन कौन से हैं मैं आपको बता दूं, जो रेड, ब्लू और येलो, यानी रूबी। इसको सिंपल रूबी से याद कर लीजिए। क्या हो जाएगा बच्चों, रेड, ब्लू और येलो, यानी रूबी हो गया, ठीक है ना। तो आर बी वाई ऐसे याद करेंगे तो आपको हमेशा याद रहेगा कि जो थ्री प्राइमरी कलर्स कौन से हैं, which are red, blue and yellow. चलिए वेरी गुड, देखिए कितना अच्छा लग रहा है। देखिए इधर देखिए, जब क्वेश्चन आपको लगाएंगे और आपको आ रहे होंगे तो आपको मुझे लगता है कितना ज़्यादा कॉन्फिडेंस फील होगा ना कि आपको, आपको आप किसी को बता भी नहीं सकते हैं कितना ज़्यादा आपको कॉन्फिडेंस फील होगा, ठीक है। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन पर, straight cut pant tapered to the calf is called, यानी कि स्ट्रेट कट वाली पैंट जो पिंडली पर से तंग होती है। तो देखिए आप बहुत सिंपल क्वेश्चन है, तो कैपरी कहलाती है इसको, तो क्या बोलते हैं, कैपरी, ठीक है ना। और अदर चीज़ें हैं उसको ध्यान मत दीजिएगा, गलत आंसर है वो, तो क्या कहलाएगा, कैपरी। तो 21 का आंसर क्या होगा, डी, कैपरी। चलिए 22, which is known as small rounded flat collar, यानी which is known as small rounded flat collar क्या कहलाता है, पीटर पैन कॉलर। अब देखिए ये क्वेश्चन को मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन करना चाहूँगा। जो पीटर पैन कॉलर किस प्रकार की होती है, मान लीजिए देखिए ये नेक हो गया, ठीक है ना, तो ये, ये किस प्रकार से बनी होगी, इस प्रकार से। अब ये बहुत शॉर्ट होता है ये, ठीक है ना, तो ये इस प्रकार से यहाँ पर नॉट लगा देंगे, ठीक है ना। तो ये जो बना आपका ये, तो ये क्या कहलाया आपका, पीटर पैन कॉलर। और भी कॉलर होती हैं, जैसे कि आप सुनाओ यहाँ लिखा हुआ है यहाँ पर कि रैप नेकलाइन। रैप नेकलाइन क्या होता है मैं बना के दिखा देता हूँ। देखिए ये आपका, ये आपका क्या होगा, नेक हो गई है, ये, ये हो गया रैप, ठीक है ना, रैप नेक लाइन हो गया। अब जैसे और क्या होगा, कार्ड, कार्डिगन। कार्डिगन क्या होता है, ये तो बनी हुई ऊनी जैकेट होती है। कार्डिगन क्या होता है, बनी हुई ऊनी जैकेट होती है, ठीक है ना। अब जैसे कि बताया इसमें और क्या लिखा हुआ है, key hole neckline. Key hole neckline कैसा होता है ये देखिए मैं आपको बता देता हूँ, wait, thank you so much. आप लोग मेरे वीडियोस को ऐसे देख रहे हैं, ऐसे प्यार बना बना कर रखिए बस। ये देखिए इस प्रकार से, तो ये क्या हुआ, key neck, key hole neck line हो गया, ठीक है ना। तो इस प्रकार से जो बनेंगे हम लोग key hole neck line, but right answer क्या है इसका है, पीटर पेन कॉलर। जो स्मॉल राउंडेड फ्लैट कॉलर होते हैं, क्या होते हैं, पीटर पेन कॉलर। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 23 की, at which state, at which stage of fashion cycle style are considered are completely undesirable, यानी फैशन चक्र के कौन से स्तर पर स्टाइल को पूरी तरह से अवांछनीय, अवांछनीय माना जाता है, यानी कि जो अप्रचलन हो जाते हैं, कौन जो अप्रचलन हो जाते हैं वो पूरी तरह से क्या माने जाते हैं, अवांछनीय माने जाते हैं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा बच्चों, 21 का, 23 का क्या हुआ, अप्रचलन। ओके चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 24 की। A particular, a particular of unique version, a particular of unique version of style. Okay, style का एक विशेष अनोखा रूपांतरण है, वो क्या है, a particular of unique version of style is a, यानी कि स्टाइल का एक विशेष या अनोखा रूपांतरण होता है, वो क्या होता है बच्चों, तो किसका 24 का आंसर क्या होगा, सी, यानी कि डिजाइन होता है, यानी कि स्टाइल का एक विशेष या अनोखा रूपांतरण डिजाइन होता है, क्लासिक नहीं होता है। क्या होता है, डिजाइन। ओके, अनोखा रूपांतर क्या होता है? डिजाइन। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 25 की। At the introduction stage of the fashion cycle new style are, यानी कि जो फैशन चक्र के नए चरण पर एक स्टाइल है, नया स्टाइल है, तो क्या कहलाएगा? फैशन चक्र के नए चरण पर जो नए स्टाइल हैं वो क्या कहलाएंगे? देखिए बहुत ही सिंपल इसका आंसर है, क्या कहलाएगा बच्चों? देखिए पढ़िए इसको, ऑप्शन पढ़िए, क्या कहलाएगा? आमतौर पर केवल फैशन लीडर की कम संख्या द्वारा ही स्वीकृत किए जाते हैं। नहीं, फैशन चक्र के नए चरण पर जो नए स्टाइल आमतौर पर केवल फैशन लीडर, आमतौर पर केवल फैशन लीडर के कम संख्या द्वारा ही स्वीकृत किए जाते हैं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बी। ओके, 25 का राइट आंसर क्या होगा? बी। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 26 पर। फैशन पोर्टफोलियो कंसिस्ट ऑफ, यानी फैशन पोर्टफोलियो में शामिल होता है, तो क्या शामिल होता है बच्चों? फैशन पोर्टफोलियो में क्या शामिल होता है? कपड़े के टुकड़े भी शामिल होते हैं, डिजाइन प्रस्तुति सीट भी शामिल होती है, विभिन्न कोणों से परिधानों की तस्वीरें भी, यानी कि इसका राइट आंसर क्या होगा? सी एस से भी, यानी कि ये चारों चीज़ें, तीनों चीज़ें क्या होती हैं? शामिल होती हैं। जो फैशन पोर्टफोलियो होता है उसमें कपड़े के टुकड़े भी होते हैं, डिज़ाइन प्रस्तुति सीट भी होती है, यानी जो डिज़ाइन प्रेजेंटेशन सीट्स भी होती हैं, photos of garments from the various angles होते हैं, यानी कि ऑल ऑफ दिस। 26 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? डी। ओके, चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 27 पर। Which dyes are suitable for the sublimation transfer printing, यानी कि सब्लिमेशन ट्रांसफर प्रिंटिंग के लिए कौन सी डाई उपयुक्त होती है? तो कौन सी होती है बच्चों? डिस्पर्स डाई, यानी कि जो छिटकने वाली डाई होती है वो कौन सी होती है? डिस्पर्स डाई। ओके, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा बच्चों? बी। ओके, अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 28 की। व्हेन प्रेजेंटिंग, प्रेजेंट, जब प्रेजेंटेशन दे रहे होते हैं, योर पोज शुड बी, यानी जब प्रस्तुत करते समय आपकी मुद्रा कैसी होनी चाहिए, यानी कि घबराई हुई होनी चाहिए या आत्मविश्वास और आरामदेह होनी चाहिए या हैरान या शर्मीली। ऑब्वियस आत्मविश्वास वाले होनी चाहिए, कॉन्फिडेंस होना चाहिए। देखो कॉन्फिडेंस है तभी तो हर काम पॉसिबल हो सकता है, तो कॉन्फिडेंस एंड रिलैक्स। ओके, अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 29 पर। अ डिजाइन प्लान और टेक्निकल ड्राइंग इज कॉल्ड, यानी कि एक डिजाइन योजना या तकनीकी चित्रकारी को क्या बोलते हैं? क्या बोलते हैं? 29 का राइट आंसर क्या होगा बच्चों? ब्लूप्रिंट। क्या बोलते हैं? ब्लूप्रिंट। तो ब्लूप्रिंट कहलाती है क्या? तकनीकी चित्रकारी। एक डिजाइन योजना या तकनीकी चित्रकारी कहलाती है ब्लूप्रिंट। तो 29 का राइट आंसर क्या होगा बच्चों? ए। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 30 पर। Software program that take the place of hand sketching to create a fashion design, ठीक है ना। अब कितनी बार मैं बताऊं, दो बार क्वेश्चन बता चुका हूं, ये कई बार क्वेश्चन आ चुका है पेपर में। कंप्यूटर एडेड डिजाइन। ओके, तो 30 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? A, computer aided design. Okay, अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 31 की। What fashion capital is known for elegance, luxuries fabric and the bold colour, यानी कौन सी फैशन राजधानी अपनी लालित्य शानदार कपड़ों और बोल्ड रंग के लिए जानी जाती है, यानी कि मिलान। इसका राइट आंसर क्या है बच्चों? मिलान। क्या राइट आंसर? मिलान। तो ये मिलान है कहाँ पर, ये क्वेश्चन उठता है। मिलान कहाँ पर? इटली में। ओके, कहाँ पर है मिलान? इटली में है। तो 31 का राइट आंसर क्या होगा? मिलान। ओके, चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 32 की। द इलास्टिक गोज थ्रू, यानी the elastic goes through, elastic से होकर गुजरती है। क्या क्या गुजरती है बच्चों? इलास्टिक से होकर गुजरती है। क्या गुजरती है बच्चों? केसिंग। क्या गुजरती है बच्चों? केसिंग। ओके, तो राइट आंसर क्या होगा इसका? ए। क्या आंसर होगा? ए। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 33 पर। Sealing the size up and down is known as, आकार को ऊपर और नीचे सील करने को क्या बोलते हैं? आपको बताया था मैंने, आकार को ऊपर और नीचे को सील करने को क्या बोलते हैं? ग्रेडिंग। क्या बोलते हैं? ग्रेडिंग। चलिए, तो इसका राइट आंसर क्या होगा? डी। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 34 पर। Darts, tucks, pleats, gathers and princess seam are considered garment, यानी dart, tucks, pleats, सुनट एंड प्रिंसेस सीम कपड़े की मानी जाती है। क्या मानी जाती है बच्चों? शेपिंग डिवाइस, आकार देने वाले उपकरण हैं। आकार देने वाले उपकरण क्या? Darts, tucks, pleats, gathers and princess seam are considered garment as a shaping device. Okay, अब आ गए क्वेश्चन नंबर 35 पर। वेरी गुड, देखिए कितना अच्छा आप लोग मेरे साथ बने हुए हैं, मेरे वीडियोस को पूरा देख रहे हैं। देखिए वीडियोस को पूरा ही देखना है तभी आपको कुछ मिलने वाला है, ठीक है। आपका जो कॉन्फिडेंस है वो तभी बिल्डअप होगा जब आप वीडियोस को देखेंगे। और सब्सक्राइब करना कतई मत भूलें, क्योंकि आप सब्सक्राइब करेंगे तो नेक्स्ट वीडियो आपको, आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा, ठीक है। तो मेरे साथ बने रहिए और मेरे साथ वीडियोस को देखते रहिए। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 35 पर। Front, hip, inseam and patch are type of, किस प्रकार के होते हैं ये? फ्रंट, हिप, इनसीम और पैच किस प्रकार के होते हैं? ये होते हैं आपकी जेबों के प्रकार। ये क्या है आपकी? जेबों के प्रकार है, यानी कि फ्रंट, हिप, इनसीम और पैच, ये सब क्या है? जेबों के प्रकार है। तो ये सब क्या होते हैं? जेब, ठीक है ना। जिपर नहीं है, ध्यान मत देना, ये जिपर बहुत लोग लगा देते क्वेश्चन, तो जिपर नहीं क्या होगा? जेब। ओके, चलिए अब बात, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 36 पर। Which waist line finish should be used on a fitted skirt, यानी कौन सी वेस्ट लाइन फिनिश एक फिटेड स्कर्ट में प्रयोग होनी चाहिए, ठीक है ना। तो किस पर प्रयोग होनी चाहिए? 36 का राइट आंसर क्या होगा? सी, यानी वेस्ट बैंड, यानी जो वेस्ट बैंड है में प्रयोग होनी चाहिए, ठीक है ना। कौन सी वेस्ट लाइन है? वेस्ट बैंड लाइन है, जो वेस्ट, कौन सी वेस्ट लाइन है? वेस्ट बैंड वेस्ट लाइन है, जो कि फिनिश एक फिटेड स्कर्ट में प्रयोग होती है। चलिए अब बात, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर, अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन पर machine stitching that created decorative elements on the project is considered as, यानी मशीन सिलाई जो प्रोजेक्ट पर एक डेकोरेटिव एलिमेंट बनाती है उसे किसके रूप में माना जाता है, उसे किसके रूप में माना जाता है, यानी कि उसको सजावटी सिलाई के रूप में माना जाता है, यानी जो सजावटी सिलाई। ओके, तो क्या आंसर होगा बच्चों इसका? सजावटी सिलाई। ओके, तो बी आंसर होगा, ठीक है। थर्टी सेवन क्या होगा आंसर होगा? बी। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी एट पर। In order to control fullness in apparel construction knife and box are example of, परिधान निर्माण में परिपूर्णता नियंत्रण के लिए नाइफ और बॉक्स किसके उदाहरण है? नाइफ और बॉक्स किसके उदाहरण बच्चों? प्लीट्स के। किसके उदाहरण है? प्लीट्स के। चलिए तो थर्टी एट का आंसर क्या होगा? सी। चलिए अब बात बात करते हैं question number question number thirty nine पर। ड्रेस पैंट्स टिपिकली हैव, यानी ड्रेस पैंट में आमतौर पर एक क्या होता है? आमतौर पर एक क्या होता है इसका? इसका राइट आंसर होगा मशीन बाइंड हेम। क्या होता है? मशीन बाइंड हेम। क्या होता है? मशीन बाइंड हेम। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी पर। How many inches are there in a foot? आपको पता है ट्वेल्व। ओके, ट्वेल्व इंचेस। ओके, चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन पर। क्या लिखा हुआ है? एक शर्ट को कई मुड़ी व सिली हुई लंबवत रेखाओं के साथ आगे से नीचे की ओर डिजाइन किया जाता है, तो कौन सा आकार देने वाला उपकरण होगा? कौन सा आकार देने वाला उपकरण होगा बच्चों? कौन सा होगा? टक्स। क्या होगा? ये होता है टक्स, ठीक है ना। तो ये भी क्या है? उपकरण है, ठीक है ना। कि क्या, कैसा उपकरण क्या काम करता है? एक शर्ट को कई मुड़ी व सिली हुई लंबवत रेखाओं के साथ आगे से नीचे की ओर डिजाइन किया जाता है, ठीक है ना। चलिए तो ये टक्स कहलाता है। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू पर। Difference between the two sizes are called, दो आकारों के बीच के अंतर क्या बोलते हैं? साइज इंटरवल। क्या बोलते हैं? Size interval. ओके, अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री पर। French seam is also known as, French seam is also known as, तो क्या कहलाती है? फोर्टी थ्री का राइट आंसर क्या होगा? सुपर इम्पोज्ड सीम। आपको पता है सुपर इम्पोज्ड सीम कैसे डायग्राम बनता है? देखिए इस प्रकार से हम लोग बना लेते हैं, हम लोग इस प्रकार से बना लेते हैं, ठीक है ना। तो ऐसे करके बनाएंगे, ठीक है ना। तो ये सब क्या कहलाएगा हमारा? सुपर इम्पोज सीम कहलाएगा, ठीक है ना। और एक और होती है फ्लैट वाली होती है। फ्लैट वाली कैसे बनाते हैं बच्चों, मैं थोड़ा सा बताना चाहूँगा आपको। इस प्रकार से बनाते हैं शायद, ये ये करते हैं, ऐसे करते हैं और ये, ठीक है ना, ऐसे ऐसे बनाते हैं, ठीक है ना। ये हो गया आपका फ्लैट हो गया। एक और होती है बाउंडेड सीम होती है। बाउंडेड सीम कैसी होती है बच्चों? इस प्रकार से ये, ठीक है ना। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर पर। Round blade that cut with a downward stroke at the leading edge, यानी गोल ब्लेड जो अग्रणी किनारों पर नीचे की ओर स्ट्रोक करते हुए काटता है, यानी नीचे की ओर स्ट्रोक करते हुए काटता है, तो ये क्या कहलाएगा? तो इसका आंसर क्या, आंसर सही राइट आंसर क्या होगा? रोटरी नाइफ। क्या कहलाएगा? रोटरी नाइफ, जो नीचे से की नीचे की ओर यानी कि अग्रणी किनारे पर नीचे की ओर स्ट्रोक करते हुए क्या करता है? काटता है, तो क्या कहलाएगा? रोटरी नाइफ। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव पर। Boilers, steam generated and a vacuum system are part of, क्या कहलाएगा? भाप द्वारा उत्पन्न और वैक्यूम सिस्टम का हिस्सा है, किसका हिस्सा है? प्रेसिंग सिस्टम। ये क्या है? प्रेसिंग सिस्टम। ओके, क्या है? प्रेसिंग सिस्टम, सी आंसर होगा। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 46 पर। This part is use to make the machine back switch, यानी इस हिस्से का उपयोग मशीन द्वारा बैक स्विच करने के लिए किया जाता है। तो 46 का राइट आंसर क्या होगा? ए, रिवर्स बटन। क्या होगा? रिवर्स बटन। चलिए अब बात, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 47 पर। Focusing a powerful beam of light on a minute area to cut fabric by vaporization, यानी वाष्पीकरण द्वारा कपड़ा काटने के लिए एक छोटे क्षेत्र पर प्रकाश की एक प्रभावशाली किरण को फोकस करना, यानी क्या कहलाएगा? प्रका-, प्रभावशाली किरण को फोकस करना क्या कहलाएगा? 47 का ये कहलाएगा लेजर कटिंग। क्या कहलाएगा? लेजर कटिंग। ओके, आप इससे क्वेश्चन से समझ पा रहे होंगे क्या होगा, प्रकाश की एक, एक प्रभावशाली किरण यानी लेजर होगा, लेजर कटिंग। ठीक है, आप बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 48 पर। Accurate cutting facilities sewing and the improve garment, सटीक कटिंग से सिलाई में सुविधा होती है और परिधान की किसमें सुधार होता है? परिधान की किसमें सुधार होता है? गुणवत्ता पर। किसमें सुधार होता है? गुणवत्ता पर। चलिए वेरी गुड। आप बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 49 पर। Which device is used for the holding the lower thread supply in the lock switch machines, यानी लॉक स्विच मशीनों में निचले धागों की आपूर्ति बनाए रखने के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है? तो किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है बच्चों? बोबिन का। किसका उपयोग किया जाता है? बोबिन का। तो बोबिन क्या है? लॉक स्विच मशीनों पर में निचले धागों की आपूर्ति बनाए रखने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? बोबिन। आपको पता होगा, आप लोग यूज करते होंगे बोबिन। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 50 पर। Which part moves the fabric through the machine, यानी कौन सा भाग मशीन के पार कपड़ों को खिसकाता है? तो क्या कौन खिसकाता है? तो 50 का राइट आंसर क्या होगा? सी, फीड डॉग। आपको पता है फीड डॉग कैसा बना होता है? मैं आपको बता देता हूँ, एक सिंपल सा थोड़ा सा एग्जांपल देता हूँ, मे भी आपको डायग्राम समझ आ जाए। आपने देखा होगा इस प्रकार से बना होता है, इस प्रकार से बना होता है, इसमें से खांचे कटे होते हैं, ध्यान दे रहे हैं, इस प्रकार से बना होता है, ऐसे खांचे कटे होते हैं, ठीक है ना। तो ये फीड डॉग कहलाता है, ठीक है। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 51 की। Free sample can be effective for the what kind of the product, निःशुल्क नमूना किस तरह के उत्पादों के लिए प्रभावी हो सकता है? प्रभावी हो सकता, हो सकता है। तो 51 का राइट आंसर क्या होगा? ए, वे जिन्हें बाजार में सबसे पहले परिचित कराया जाए तो वही प्रभावशाली हो सकता है, वे जिन्हें बाजार में सबसे पहले परिचित कराया जाए। ओके, चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 52 की। What part of the store layout include the aisles, store layout के किस भाग के गलियारे शामिल होते हैं? स्टोर लेआउट के किस भाग में गलियारे शामिल होते हैं? तो किस भाग में गलियारे शामिल होते हैं? कस्टम स्पेस, जो कस्टम स्पेस बना कर रखते हैं उसमें अपने गलियारे में शामिल कर लेते हैं, ठीक है, स्टोर लेआउट के।
के किस भाग में? स्टोर लेआउट के कस्टम स्पेस के भाग में गलियारे शामिल होते हैं। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 53 पर। Another word for the inventories, inventory के लिए एक और शब्द है, उसे क्या बोलते हैं? तो उसे और क्या बोलते हैं उसको? भंडार। भंडार आपको पता होगा, भंडार होता नहीं है, घर में भंडार होता है, वहाँ पर इन्वेंट्री हम लोग रख लेते हैं, जो भी जरूरत की चीज़ें होती हैं हम लोग, ठीक है ना, सेव करके रख लेते हैं ताकि कभी फ्यूचर में काम देंगे। तो क्या करते हैं उसको? भंडार बोलते हैं, ठीक है ना। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 54 की। किसकी बात करते हैं? 54 की। The buyer decision process start with, जो खरीदार निर्णय की प्रक्रिया से शुरू होती है, तो किससे शुरू होती है? आवश्यकता, समस्या की पहचान से शुरू होती है, ठीक है ना। तो उसका राइट आंसर क्या होगा बच्चों? आवश्यकता, समस्या की पहचान से खरीदार निर्णय की प्रक्रिया शुरू होती है, ठीक है ना। खरीदार निर्णय की प्रक्रिया शुरू होती है, यानी आवश्यकता होगी, समस्या के, आप मान लो कोई आवश्यकता है, कोई चीज़ चाहिए और आपको आवश्यकता है, यानी समस्या आ रही है, समस्या की पहचान होगी, तो क्या खरीदार क्या करेंगे? निर्णय लेंगे उसको खरीदने के लिए, ठीक है ना। आप बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 55 पर। देखिए वन बाय वन हम लोग हम लोग क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं। यदि देखिए हम कर रहे हैं तो आपको भी करना चाहिए, ठीक है ना। तो मेरे साथ बने रहिए, वीडियो को पूरा देखिए, शुरू से अंत तक देखिए, सब्सक्राइब करना ना भूलिए, शेयर करना ना भूलिए। मेरी जो नीड्स है कि आप शेयर करिए और ताकि बच्चों तक पहुंच सके। मेरा बस एक ही है, मैं चाहता हूं कि बस बच्चों तक इस, ये वीडियोस पहुंच सके ताकि वो एक एंटरटेनमेंट करके उसको पढ़ सकें, और थोड़ा टाइम लगेगा बट आप लोग क्या होंगे, कॉन्फिडेंस आपके अंदर क्रिएट हो जाएगा। ओके, अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 55 पर। Design a process that is capable to the meeting quality standard is called, यानी गुणवत्ता मानकों को पूरा करने के लिए सक्षम एक प्रक्रिया को डिजाइन करना कहा जाता है। तो क्या कैसे कहा जाता है? तो 55 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? गुणवत्ता की योजना, quality planning, quality planning right answer, ठीक है ना। चलिए अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 56 पर। Which is the part of the design, design का हिस्सा कौन सा है? डिजाइन का हिस्सा कौन सा है? स्टोरी बोर्ड, स्टोरी बोर्ड, ठीक है। कौन सा हिस्सा है? स्टोरी बोर्ड। होम पेज नहीं है, फाइल फॉर्मेट नहीं है, साउंड वीडियो नहीं है, क्या है? Story board. Story board design का हिस्सा है। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 57 पर। Digital portfolio content what should your consider when creating it, यानी डिजिटल पोर्टफोलियो सामग्री इसका निर्माण करते हुए आपको क्या ध्यान में रखना चाहिए? तो क्या ध्यान रखना चाहिए? अनुभवों का जो आपका जो एक्सपीरियंस होता है उनका स्नैपशॉट लेकर रखना चाहिए, ठीक है ना। यानी अनुभवों का स्नैपशॉट, ओके, अनुभवों का स्नैपशॉट को ध्यान में आपको रखना चाहिए। चलिए आप बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 58 पर। Digital portfolio are a good way for the student to showcase skills through, and digital portfolio fill the blanks के माध्यम से छात्रों के लिए कौशल दिखाने का एक अच्छा तरीका है, यानी कि के माध्यम, किसके माध्यम से? 58 का राइट आंसर क्या होगा?
प्रामाणिक प्रदर्शन, आत्म मूल्यांकन और लक्ष्य निर्धारण, यानी authentic performance, self assessment and goal setting करके इन सब के माध्यम से छात्रों के लिए कौशल दिखाने का एक अच्छा तरीका है। यानी डिजिटल पोर्टफोलियो जैसे कि ऑथेंटिक परफॉर्मेंस दे, सेल्फ असेसमेंट कराए, गोल सेटिंग कराए के माध्यम से छात्रों के लिए कौशल दिखाने का एक अच्छा तरीका है। चलिए अब बात करते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर किसकी बात करेंगे हम लोग, क्वेश्चन नंबर 59 की। A style that stay in a fashion for a long time, यानी एक स्टाइल जो लंबे समय तक फैशन में रहता है वह क्या कहलाता है? प्रचलन कहलाता होगा। क्या कहलाता है? प्रचलन कहलाता है। वो क्या कहलाता है? प्रचलन नहीं, क्या कहलाता है? क्लासिक। राइट आंसर क्या होगा? वो क्लासिक है जो बहुत पुराने होते हैं। तो प्रचलन लोग कहीं बोल सकते हैं भैया प्रचलन में चल रहा है, तो प्रचलन का एक कोई निश्चित टाइम होता है, उसका कुछ ही टाइम तक होता है, नहीं तो ट्रेंड में अभी आया हुआ है, बहुत ज़्यादा ट्रेंड में वो अनट्रेंड हो जाए, ठीक है ना। तो बट जो क्लासिक है ना, जैसे बोलते हैं ना, जैसे old old song is classic songs, ठीक है ना। तो क्लासिकल क्यों बोलते हैं? क्योंकि वो हमारा क्या है, एक बहुत ही एक, एक स्टाइल जो लंबे समय तक फैशन में रहता है वो कहलाता है क्लासिक। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 60 की। The periodic return of the specific styles and general shape is known as which of the following. बताना है कि विशिष्ट शैलियों और समान आकृतियों की आवधिक वापसी को निम्नलिखित में से किसके रूप से जाना जाता है? तो किसके रूप से जाना जाता है बच्चों? फैशन चक्र, यानी जो फैशन साइकिल है इसके नाम से जाना जाता है, ठीक है ना। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 61 की। Which article is use to complete और इनहेंस द आउटफिट, यानी परिधान को पूरा करने या सुधारने के लिए कौन से सामान का प्रयोग किया जाता है, कौन से सामान का प्रयोग किया जाता है? तो एसेसरीज का उपयोग किया जाता है, यानी कि उपसाधन का, यानी एसेसरीज का उपयोग किया जाता है। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 62 पर। Which among the following terms represent more than just a plain clothing, यानी निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा सादे कपड़ों से ज़्यादा और परिधानों का प्रतिनिधित्व करते हैं, यानी प्रतिनिधित्व करते हैं। तो 62 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? फैशन। जो फैशन होते हैं वो क्या होते हैं? जो निम्नलिखित शब्दों में से जो ये शब्द दिए गए हैं, फैशन जो है वो सादे कपड़ों से ज़्यादा परिधानों का प्रतिनिधित्व करते हैं, ठीक है ना। तो फैशन हो गया, ठीक है। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 63 की। किसकी बात करोगे, किसकी बात करेंगे? 63 की। Which among the following terms refer to the actual object related to the human body, तो इसका राइट आंसर क्या होगा बच्चों? सी, क्या होगा? परिधान, यानी क्लॉथिंग, ठीक है ना, परिधान। ओके, अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 64 की। Which among the following factor have a historical been responsible for the mankind clothing selection, यानी मानव जाति के कपड़ों का चयन करने के लिए निम्नलिखित कारकों में से कौन सा ऐतिहासिक रूप से जिम्मेदार रहा है? तो कौन सा ऐतिहासिक रूप से जिम्मेदार रहा है? सुरक्षा रहा है, अलंकरण रहा है, यानी कि एडोरमेंट रहा है, पहचान भी रही है, यानी कि इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑल ऑफ दीज. इसका राइट आंसर क्या होगा बच्चों? All of.
तो राइट आंसर इसका हुआ ऑल ऑफ दीज। ओके, तो ऑल ऑफ दीज में क्या आंसर आएंगे? सुरक्षा, एडोरमेंट्स, पहचान, identification and all of this. तो राइट आंसर क्या होगा इसका? ऑल ऑफ दीज। ओके, ये तीनों चीज़ आएंगी, यानी कि क्या कहना मतलब है, मानव जाति के कपड़ों को के चयन के लिए निम्नलिखित कारकों में से कौन सा ऐतिहासिक रूप से जिम्मेदार रहा है। यानी कि देखिए प्रोटेक्शन मिलनी चाहिए कपड़ों में, ऐसा ना हो कि उन्हें चोट लग जाए, ठीक है ना। अलंकरण सुंदर लगना चाहिए, पहचान बननी चाहिए, ठीक है ना। जैसे कोट पैंट पहने हुए तो लगेगा क्या कि ये हाँ कोई बिजनेसमैन है, ठीक है ना, या कोई पढ़ा लिखा बंदा है। तो और कोई छोटे कपड़े पहने हुए हैं यानी कि, कि हाँ ये किसी कोई घूमने के पर्पस के निकला हुआ है, तो एक पहचान बनती है, ठीक है ना। एक उसका कपड़े पहने ढंग के जो तरीके से कहीं ना कहीं पहचान बनती है। स्कूल ड्रेस होती है तो क्या पहचान, एक पहनावा है ना, तो पहचान बन रही है ना। चलिए अब आ गए क्वेश्चन नंबर 65 पर। ओके वेरी गुड, मेरे साथ देख कितने अच्छे आप लोग मेरे साथ बने हुए हैं, आप मेरे साथ पूरा वीडियोस को देख रहे हैं, मुझे बहुत ही खुशी हो रही है कि आप लोग मेरे वीडियोस को देख रहे हैं और लाइक भी करेंगे, मुझे पता है लाइक भी करेंगे, ठीक है ना, पर लास्ट में, ठीक है ना, लास्ट में लाइक का बटन दबाएंगे आप लोग, ठीक है। Okay thank you so much. चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 65 पर। Which among the following is a waist belted और tucked and provides a sense of the comfort to the wearer. यानी कहने का मतलब है निम्नलिखित में से कौन सा कमर बेल्ट पहनने वाले को आराम का एहसास प्रदान करता है। यानी कि निम्नलिखित में कौन सा कमर बेल्ट पहनने वाले को आराम से एहसास, एहसास प्रदान करता है। तो उसका राइट आंसर क्या होगा बच्चों? सी, यानी कि पटियाला सलवार। यानी कि पटियाला सलवार में क्या होता है कि बेल्ट पहनने वाले को आराम का एहसास प्रदान होता है, ठीक है ना। यानी कि इसका राइट आंसर क्या होगा? सी। ओके सी, ओके, ठीक है ना। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 66 की। Which among the following is a draped lower garment that can be worn by man और वुमेन। इनमें से कौन सा एक छोटा सा परिधान है जिससे पुरुषों या महिलाओं द्वारा पहना जा सकता है? पुरुषों या महिलाओं द्वारा पहना जा सकता है। तो उसका राइट आंसर क्या होगा बच्चों? अंगरखा नहीं होगा, फ्लैट फ्रंट नहीं होगा, पटियाला सलवार नहीं होगा, यानी कि इनमें से कोई नहीं होगा, ठीक है ना। तो 66 का राइट आंसर क्या होगा? डी, इनमें से कोई नहीं होगा, ठीक है ना। ओके चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 67 की। Which among the following in a French term that refers to the high fashion. इनमें से कौन सा फ्रांसीसी शब्द है जो हाई फैशन को संदर्भित करता है? हाई फैशन को संदर्भित करता है। तो उसका जो राइट आंसर क्या होगा? होटे कटूरे, होटे, होटे कटूरे, ठीक है ना, होटे कटूरे। यानी कि जो इनमें से कौन सा फ्रांसीसी शब्द है होटे कटूरे जो हाई फैशन को संदर्भित करता है, यानी इसका राइट आंसर क्या होगा? बी। ओके वेरी गुड, मेरे साथ बने रहने के लिए वेरी वेरी थैंक्स। मेरे साथ वीडियोस देख रहे हैं आप लोग, मुझे बहुत खुशी हो रही है। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 68 की। Which among the following term refer to the process of Converting design to the constituent flat pattern piece and and then drafting. निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा डिजाइन के घटकों को फ्लैट पैटर्न टुकड़ों में बदलने और फिर ड्राफ्टिंग की प्रक्रिया को संदर्भित करता है? क्या है, कौन से ड्राफ्टिंग की प्रक्रिया को क्या करता है, संदर्भित करता है। तो उसका राइट आंसर क्या होगा बच्चों, प्रतिमान बनाना, यानी कि पैटर्न मेकिंग। जो पैटर्न मेकिंग है तो क्या कर रहा है, बता रहे हैं। पैटर्न मेकिंग एक ऐसा वर्ड है जो कि डिजाइन के घटकों को, यानी क्या लिखा हुआ है, डिजाइन के घटकों को फ्लैट पैटर्न टुकड़े में बदलने और फिर ड्राफ्टिंग की प्रक्रिया को संदर्भित करता है। तो क्या होता है, पैटर्न मेकिंग। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 69 की। Which among the following term is used to refer to the highest point of the bust? तो राइट आंसर क्या होगा, 69 का क्या होगा, निम्न निम्नलिखित शब्द में से, यानी कि जो भी जो भी दिए गए हैं उनमें से जो कौन सा बस्ट के उच्चतम बिंदु को संदर्भित करने के लिए प्रयोग किया जाता है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, एपेक्स। क्या होगा, एपेक्स। एपेक्स एक ऐसा शब्द है जो कि बस्ट के उच्चतम बिंदु को संदर्भित करने के लिए प्रयोग किया जाता है। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 70 की। Which among the following term is used to refer the amount of the space or roomies, roominess in a garment? निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा एक परिधान में जगह का उल्लेख करने के लिए प्रयोग किया जाता है, यानी कि जगह का उल्लेख करने के लिए प्रयोग किया जाता है। तो आपका 70 को राइट आंसर क्या होगा, सुविधा, यानी कि ये जो भी इजी होता है, ठीक है ना, इजी करने के लिए प्रयोग किया जाता है, ठीक है, इजी। चलिए चलिए क्वेश्चन बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 17 की, 71 की। How many type of the dart manipulation of the front body bodies are there, यानी कि फ्रंट बॉडीज के कितने प्रकार के डार्ट मैनिपुलेशन होते हैं। तो कितने प्रकार होते हैं, 13 प्रकार के, यानी 13 प्रकार के डार्ट मैनिपुलेशन होते हैं। चलिए अब बात, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 72 की। Which among the following term is use to referred ready to wear fashion, यानी निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा पहनने के लिए तैयार फैशन को संदर्भित करने के लिए प्रयोग किया जाता है। यानी कि निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा पहनने के लिए तैयार फैशन को संदर्भित किया, संदर्भित करने के लिए प्रयोग किया जाता है। तो 72 का राइट आंसर क्या होगा बच्चों, बी, पहनने के लिए तैयार, यानी प्री अ प्रोटर, प्री अ पॉटर, ठीक है ना। तो इस राइट क्या होगा, पहनने के लिए तैयार। यानी निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा सब, कौन सा पहनने के लिए, यानी कि पहनने के लिए तैयार फैशन को संदर्भित करने के लिए प्रयोग किया जाता है, यानी प्रीट अ पॉटर, यानी कि प्रीट अ पॉटर, ये जो वर्ड है, ठीक है ना, प्रीट अ पॉटर। तो क्या करते हैं इसको पहनने के लिए तैयार फैशन को संदर्भित करने के लिए प्रयोग किया जाता है। चलिए ठीक है, देखिए एक एक क्वेश्चन कर रहे हैं तो 73 क्वेश्चन होने वाले हैं। यदि हम लोग भड़बड़ाएंगे या फिर परेशान होंगे तो क्या होगा कि हम लोग को समझ में कुछ भी नहीं आएगा। तो इन क्वेश्चन को आप लोग क्या करना, एक फेयर कॉपी में नोट कर लेना। आप बहुत ही अच्छी तरह साफ रखते हैं। आप लोग की लड़की गर्ल्स, वैसे मैक्सिमम गर्ल्स ही ट्रेड होती है, तो मैं चाहूँगा कि आप लोग क्या करेंगे, साफ कॉपी पेन, फेयर कॉपी में इसको क्या करेंगे, लिख लेंगे और उसको आप लोग उस मॉर्निंग में कभी उठ के आप लोग रिविजन कर लेंगे, ठीक है। तो यही क्वेश्चन होगा जो सिंपल सिंपल क्वेश्चन ही आपके पेपर में आएंगे। तो अभी लेवल 1 करा रहा हूँ, अभी बाद में लेवल 2 भी कराऊंगा। तो मेरे साथ वीडियो के लिए देखते रहें और मेरे साथ बने रहें। और हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 73 पर। Which among the following तो यार इसको हम बता ही चुके हैं, नहीं बताया, चलिए बात करते हैं। क्या होगा, निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा रिवाज के आधार पर बनाए गए प्रीमियम फैशन वस्त्रों के संदर्भ में प्रयोग किया जाता है? यानी निम्नलिखित शब्द जो, जो भी शब्द दिए गए उनमें से ऐसा कौन शब्द है जो कि रिवाज के आधार पर, यानी कि रिवाज के आधार पर, यानी कि क्या होता है जो कस्टम, ठीक है ना, रिवाज के आधार पर बनाए गए प्रीमियम फैशन वस्त्रों के संदर्भ में प्रयोग किया जाता है। तो कौन सा ऐसा वर्ड है बताइए? होटे कुटरे, ठीक है ना, तो ये फ्रांसीसी वर्ड है होटे कुटरे, ठीक है ना। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 74 की। Which among the following term is used to refer radical and novel fashion? निम्नलिखित शब्द में से कौन सा शब्द मौलिक और नव फैशन को संदर्भित करने के लिए उपयोग किया जाता है, ठीक है ना। तो 74 का राइट आंसर क्या होगा? अवांट गार्ड ग्रेड। क्या होगा? अवांट ग्रेड। क्या होगा? अवांट ग्रेड, ठीक है ना, अवांट ग्रेड। चलिए तो राइट आंसर क्या होगा इसका? सी। ओके, क्या होगा राइट आंसर? आंसर क्या होगा? सी। ओके, वेरी गुड। तो 74 का राइट आंसर क्या होगा? सी। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर हम लोग 75 की। Which among the following promotional, वो जो प्रमोशन करते हैं, promotional activity is done in the cooperation with a single vendor and the in vendor is generally considered as a popular method of the selling expensive garments. यानी क्या कहना मतलब है, निम्नलिखित प्रचार गतिविधियों में से कौन सी एक विक्रेता के सहयोग से और इसे आमतौर पर महंगा वस्त्र बेचने के लोकप्रिय विधि माना जाता है? यानी कि कौन सा, कौन सा आमतौर पर महंगा वस्त्र बेचने की लोकप्रिय विधि माना जाता है? तो कौन सा माना जाता है? विभागीय फैशन शो। आपने देखा होगा जब डिपार्टमेंटल फैशन शो होते हैं तो क्या होता है, यही एक प्रचार की गतिविधि है, ठीक है ना, जो एक एक विक्रेता के सहयोग से और इसे आमतौर पर महंगा वस्त्र बेचने की लोकप्रिय विधि माना जाता है। चलिए अब बात करते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर 76 की। मेरी तो, मैं, मैं तब काफ़ी देर से बोल रहा हूँ तो मेरी आवाज़ थोड़ी सी ख़राब आने लगी होगी, कोई बात नहीं, चलिए कोई बात नहीं, हम बात करते हैं। मेरा रियाज भी हो रहा है, एक्चुअली मैं सिंगर भी हूँ तो मेरा रियाज भी हो रहा है, चलिए कोई बात नहीं। चलिए 76, which among the following refers to a fashion phenomena that remains constant. निम्नलिखित में से कौन सा फैशन घटना को संदर्भित करता है जो स्थिर रहती है, यानी कि जो स्थिर रहती है और फैशन घटना को क्या करेगा, वो संदर्भित करेगा। तो इसका राइट आंसर क्या होगा बच्चों? सी, उत्कृष्ट यानी क्लासिक। क्या कहलाएगा? क्लासिक। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 77 की। Which among the following step is involved in a fashion designing process? Fashion designing प्रक्रिया में निम्न में से कौन सा चरण शामिल है, कौन सा चरण शामिल है? तो 77 का राइट आंसर क्या होगा? डी। क्या होगा देखते हैं, बात करते हैं क्या आंसर होगा, डी आंसर होगा। पर इसमें सभी चीज़ें होंगी। देखिए फैशन डिजाइनिंग प्रक्रिया में निम्न में से कौन सा चरण शामिल है? देखिए व्यक्तिगत प्रकार की आवश्यकता भी होती है, यानी कि रिक्वायरमेंट ऑफ इंडिविजुअल टाइप्स, ठीक है, study of structural lines of the human figure, रेखाओं का अध्ययन करना चाहिए, मानव आकृति के संरचनात्मक रेखाओं का अध्ययन करना चाहिए। जैसे स्टार्टिंग वाला पहला क्वेश्चन कराया था मैंने, कर्व्ड, स्ट्रेट है, ये सब लाइनों का अध्ययन करना चाहिए। सिलेक्शन ऑफ मटेरियल, सामग्री का चयन करना भी आना चाहिए। तो फैशन डिजाइनिंग प्रक्रिया में निम्न में से कौन सा चरण शामिल है? तो ये सब क्या है, चरण है, स्टेप बाय स्टेप चीज़ें शामिल की गई हैं। तो इसमें क्या होगा, all of these, right answer क्या होगा, ऑल ऑफ दीज। तो सेवेंटी सेवन का आंसर क्या होगा, डी। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवेंटी एट की, which among the following seams provide strength to the joining parts and the prevents fraying. तो निम्नलिखित सीमाओं में से कौन सा हिस्से को ताकत प्रदान करता है और फ्राइंग को रोकता है, ठीक है ना। तो 78 का राइट आंसर क्या होगा, सी, गोद <coughs> सॉरी लैप सीम, गोद सीम, ठीक है ना। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 79 की, which among the following are design elements, यानी निम्नलिखित में से कौन सा डिजाइन तत्व है। तो 79 का राइट आंसर क्या होगा, डी, यानी कि रेखा और दिशा भी, आकृति और माप भी, विषमता और सद्भावना भी। तो राइट आंसर क्या होगा, डी। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 80 की, which among the following pairs are complementary colours, यानी कि निम्नलिखित जोड़ों में से कौन सा पूरक रंग है, कौन सा पूरक रंग है। तो कौन सा पूरक रंग है, पीला और बैंगनी। कौन सा पूरक रंग है, पीला और बैंगनी, यानी कि येलो और वायलेट। ओके, येलो वायलेट क्या है हमारा पूरक रंग, यानी कि कॉम्प्लीमेंट्री कलर्स है। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 81 की, which among the following fabric is preferred for making evening gown. Evening gown बनाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कपड़ा पसंद किया जाता है। तो 81 का राइट आंसर क्या होगा, सेटिन। क्या होगा, सेटिन, ठीक है ना। हिंदी से क्या होगा, शॉर्टन, ठीक है, सेटिन। चलिए 81 का आंसर हो गया। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 82 की, which among the following fabric represents hand woven wool, woven wool, ठीक है। निम्नलिखित कपड़े में से कौन सा हाथ से बुना हुआ ऊन का प्रतिनिधित्व करता है। जो हाथ से बना हुआ ऊन, जो हाथ से बना हुआ बुना हुआ ऊन होता है वो किसका प्रतिनिधित्व करता है, कौन सा कपड़ा। तो 82 का राइट आंसर क्या होगा, ट्विड, एक प्रकार का ऊनी कपड़ा। ठीक, ट्विड क्या होता है, एक प्रकार का ऊनी कपड़ा होता है, ट्विड। ओके, चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 83 की, which among the following is a synthetic fabric, निम्नलिखित में से कौन सा एक सिंथेटिक कपड़ा है। तो 83 का राइट आंसर क्या होगा, पॉलिएस्टर। क्या होगा, पॉलिएस्टर एक प्रकार का है, एक प्रकार क्या है, सिंथेटिक कपड़ा है। चलिए एटी थ्री, एटी, एटी फोर की बात करते हैं, which among the following is natural fabric, जो नेचुरल फैब्रिक होते हैं वो क्या होते हैं आपके, रेमी, एक प्रकार का पौधा जो आपका नेचुरल फाइबर क्या है, नेचुरल फाइबर है। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 85 पर, which among the following term is used to referred straight form of fitting silhouette, ठीक है ना। तो निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा फिटिंग सिलहुट फॉर्म को सीधे संदर्भित करने के लिए सिलहुट फॉर्म को सीधे संदर्भित करने के लिए प्रयोग में किया जाता है। तो कौन सा ऐसा वर्ड है जो फिटिंग सिलहुट फॉर्म को सीधे संदर्भित करने के लिए प्रयोग किया जाएगा? वो क्या है? सीत। ये क्या है? सीत यानी कि म्यान। ठीक है, अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 86 की, which among the following is the best method of applying dyeing yarn. तो क्या राइट, राइट आंसर होगा? यार्न में डाई लगाने का सबसे अच्छा तरीका निम्न में से कौन सा है? तो कौन सा सबसे अच्छा तरीका होगा? विसर्जन यानी कि इमर्जन। क्या होगा? हिंदी से विसर्जन, इंग्लिश क्या होगा? इमर्जन। चलिए अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 87 की, which among the following, which among the following factor has greatest influence on the creative work of the designers. डिजाइनरों के रचनात्मक कार्य पर निम्नलिखित कारकों में से कौन सा सबसे बड़ा प्रभाव है? तो सबसे बड़ा प्रभाव कौन सा होगा इसमें? आत्म, आत्म अभिव्यक्ति भी होगा, ठीक है, संसाधनों की उपलब्धता भी होगी, वैश्वीकरण भी होगा, यानी कि ऑल ऑफ these. 87 का आंसर क्या होगा? ऑल ऑफ these. चलिए अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 88 की, which among the following is the fundamental attribute of the T Q M, total quantity management in the fashion designing. निम्नलिखित में, निम्नलिखित में से कौन सा फैशन डिजाइनिंग में टी क्यू एम की मौलिक विशेषताएं हैं? तो जो टी क्यू एम में क्या है? टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट है। तो इसका जो राइट आंसर क्या होगा बच्चों आपका होगा, जो टी क्यू का एम का फॉर्मूला पूछ कभी कभी पूछ भी लेते हैं employability skills में, तो इसका राइट आंसर क्या होगा बच्चों? शीर्ष प्रबंधन की प्रत्यक्ष भागीदारी यानी कि direct involvement of top management, ठीक है ना। तो इसका आंसर क्या होगा बच्चों? सी। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 89 की, which among the following is the benefit of the statistical process control. निम्नलिखित में से कौन सा सांख्यिकी प्रक्रिया नियंत्रण का लाभ है, यानी कि जो, जो सांख्यिकी प्रक्रिया नियंत्रण का क्या लाभ है हमको बताना है। तो इसमें कौन सा आंसर होगा आपका? तो 89 का राइट आंसर क्या होगा? A, help to determine the any assignable causes that are the disturbing the process. किसी प्रक्रिया को अस्त व्यस्त कर, कर, कर रहे योग्य कारणों को निर्धारित करने में मदद करता है, ठीक है। किसी प्रक्रिया को अस्त व्यस्त कर रहे योग्य कारणों की निर्धारित करने के में मदद करता है। चलिए राइट आंसर क्या होगा? ए। चलिए अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 890 की, which among the following is the benefit of periodic inspection. निम्नलिखित में से कौन सा आवधिक निरीक्षण का लाभ है? आवधिक निरीक्षण का लाभ है, तो क्या लाभ है इसका? यह सुनिश्चित करता है कि उत्पाद मानक विनिर्देश को विनिर्देश को पूरा करता है, यानी कि ensure that the product meet standard specification, ठीक है ना। तो राइट आंसर क्या होगा? सी, ठीक है ना। तो लेकिन निम्नलिखित में से कौन सा आवधिक निरीक्षण का लाभ है, यानी कि ensure that the product meets standard specification, यह सुनिश्चित करता है कि उत्पाद मानक विनिर्देश को पूरा करता है। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 91 की, which among the following is observed in a control chart. नियंत्रण चार्ट में निम्नलिखित में से कौन सा देखा जाता है? कौन सा देखा जाता है? आइडेंटिटी, प्रोसेस वेरिएबिलिटी, प्रक्रिया परिवर्तनशीलता की पहचान करना। तो राइट आंसर क्या होगा? बी। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 92 की, who among the following is referred to a sketch holder. निम्नलिखित में से कौन सा दावधारी के रूप में जाना जाता है, ठीक है ना। तो 92 का राइट आंसर क्या होगा? बी, A person who is interested in the success of the enterprises, वह व्यक्ति जो उद्यम की सफलता में रुचि रखता है वो क्या कहलाएगा? वो क्या कहलाएगा? Who among the following is referred to the stakeholder, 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 ठीक है ना, गलती से कुछ और बोल दिया था मैंने। निम्नलिखित में से कौन सा दावधारी के रूप में जाना जाता है, स्टेक होल्डर के रूप में जाना जाता है, कौन सा? A person who is interested in the success of the enterprise, ठीक है ना। आपको पता है एंटरप्रेन्योर क्या होता है, जो लोगों को रोजगार प्रदान, प्रदान करता है। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 93 की। बैटरी मेरी लो हो रही है, कोई बात नहीं। Which among the following term referred to a small shop that specialize in the particular garments design. निम्नलिखित में से कौन सा शब्द एक छोटी दुकान को संदर्भित करता है जो एक विशेष परिधान डिजाइन में माहिर है? तो 93 का राइट आंसर क्या होगा? ब्यूटिक, ठीक है ना। बुटीक होता है जो, जो गर्ल्स में यूज होता है बुटीक, ठीक है ना। एक छोटी दुकान में संदर्भित करता है जो कि विशेष परिधान डिजाइन में माहिर है, बुटीक। चलिए अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 94 पर। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द मूल डिजाइन को संदर्भित करने के लिए प्रयोग में किया जाता है जिससे अन्य डिजाइन विकसित किए जा सकते हैं, जिससे अन्य डिजाइन विकसित किए जा सकते हैं? तो क्या कहलाएगा? ब्लॉक। क्या कहलाएगा? ब्लॉक। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 95 पर। Which among the following term is used to refer double और multiple fold in a garment. निम्नलिखित में से कौन सा शब्द एक परिधान में डबल या एकाधिक तरह को संदर्भित करने के लिए प्रयोग में किया जाता है? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? प्लीट। हम पहले बता चुके हैं क्या होगा आंसर, प्लीट। चलिए अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 96 की। Which among the following term is used to refer the direction of the fabric along which is used to be cut. निम्नलिखित अवधि में से कौन सा शब्द कपड़े की दिशा को संदर्भित करने के लिए प्रयोग किया जाता है जिस दिशा में इसे काटा जाना चाहिए? क्या कहलाया जाएगा? जिस दिशा में इसे काटा जाना चाहिए। तो 96 आंसर क्या होगा? ग्रीन लाइन। क्या होगा आंसर होगा? ग्रीन लाइन। आपको बच्चों पता है ग्रीन लाइन कैसा आंसर होता है, कैसे कैसे इसको डायग्राम बनाते हैं, मैं आपको बता देता हूँ। जैसे कि ये कपड़ा है, ठीक है ना, तो जो ये लाइन होगी ना, ये, ये बेस लाइन होगी, क्या होगी? बेस, बेस लाइन होगी, ठीक है ना, बेस लाइन। और ये लाइन कैसी होगी आपकी? स्ट्रेट लाइन कौन सी होगी? ये लाइन होगी, क्या होगी? स्ट्रेट लाइन। ये क्या होगी? स्ट्रेट, स्ट्रेट लाइन होगी, ठीक है ना। ये बेस लाइन होगी, स्ट्रेट लाइन होगी, ठीक है ना। चलिए, और ये, ये लाइन कैसी होती है? क्लोजिंग लाइन होती है। क्या होती है? क्लोजिंग लाइन। ये लाइन कैसी होती है? क्लोजिंग लाइन, ठीक है ना। तो मैं डायग्राम्स बताया कि जो ग्रीन लाइन होती है ये, ये कई प्रकार की होती है, ठीक है ना। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 97 की। Which among the following is used for the moving the fabric during sewing. सिलाई के दौरान कपड़े को स्थानांतरित करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा उपयोग किया जाता है? नहीं, सिलाई के दौरान कपड़े में को स्थानांतरित करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा उपयोग किया जाता है? तो 97 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? फीड डॉग, ठीक है ना। मैंने आपको बताया था फीड डॉग कैसा होता है, ठीक है ना, फीड डॉग। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 98 की। Which among the following is true for the seam gauge. Seam gauge के लिए निम्नलिखित में से कौन सा सत्य है? सीम गेज के लिए कौन सा सत्य है? आपको पता होगा छोटे पैमाने, छोटे माप के लिए छोटा पैमाना, छोटे माप, माप के लिए छोटा पैमाना, ठीक है ना। तो ये बहुत ही शॉर्ट स्पेस के लिए होता है, 6 इंच लॉन्ग होता है, तो स्टील का होता है, ठीक है ना। चलिए अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 99 की। Which among the following term is used to refer the opening the opening of the needle where thread is inserted? या निम्नलिखित शब्द में से कौन सा सुई खोलने के लिए उपयोग में किया जाता है जहाँ थ्रेड डाला जाता है, उसे क्या बोलते हैं? आई। क्या बोलते हैं उसको? आई। चलिए अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 100 की। This is my last question of the set. चलिए कोई बात नहीं, हम लोग क्वेश्चन को पूरा करते हैं। Which among the following term is used to refer unconventional and the out of the box fashion ideas? निम्नलिखित में से कौन सा शब्द अपरंपरागत और बॉक्स फैशन विचारों के बाहर संदर्भित करने के लिए प्रयोग किया जाता है, ठीक है ना। तो उसको क्या बोलेंगे? 100 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? अवंत ग्रेड। क्या कहलाएगा? अवंत ग्रेड। चलिए तो ये बच्चों ये बताइए कि मुझे रिस्पांस दीजिए कि आपको कैसा वीडियो लगा, और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, और मैं आगे ऐसी प्रकार से मैं वीडियो लाता रहूँगा ताकि आप लोग वीडियो के माध्यम से चीज़ों को जानें। और सर और मैम आप लोग के वैसे ही हेल्प कर रहे हैं, बहुत मेहनत कर रहे हैं वो लोग आप लोगों को नॉलेज देने के लिए। तो मैंने भी चाहा कि चलिए मैं भी कुछ ना कुछ ट्राई करता हूँ, ठीक है। तो बस ऐसे मेरा प्यार प्यार बना के रखी हुई है और बना के रखी है, और मेरे वीडियोज़ को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। सब्सक्राइब करना तो मत ही भूलिए, सब्सक्राइब करिए, क्योंकि सब्सक्राइब करेंगे तभी आपके पास मेरे पास जो वीडियो के जो लिंक है आपके पास नोटिफिकेशन पहुंचेगा। और जैसे वीडियो आपकी अंत होगी तो उसी में देखिएगा आपके राइट और लेफ्ट साइड में आपको एक बटन दबेगी सब्सक्राइब करने की, तो आप मेरे चैनल पर सब्सक्राइब कर सकते हैं। और employability skills की जो सीरीज़ है वो भी मैं आपके राइट हैंड में आपका मैं डाल दूंगा। अब इसी, इसी स्क्रीन में, आपके मोबाइल स्क्रीन में देखिए लिंक आ रही होगी, ठीक है ना। तो आप मेरी employability skills को भी आप लोग देख सकते हैं, और जो भी अदर वीडियोज़ में देखना चाहते हैं वो मेरे आपके लिंक में जाकर, मेरे चैनल पर जाकर आप लोग देख सकते हैं। मैं बहुत अच्छे अच्छे वीडियोज़ में ला रहा हूँ इस समय, और मैं ऐसे आगे भी लाता रहूँगा। चलिए तब तक के लिए थैंक यू सो मच। इसी प्रकार से प्यार बनाए रखिए, और मैं नेक्स्ट वीडियो फिर से लाऊंगा। थैंक्स फॉर मैम जो उन्होंने मुझे इनिशिएट किया कि आप थोड़ा सा काम करिए इस पर। चलिए ओके, जय हिंद, जय भारत।